Hello friends, welcome back to G K Prince Academy. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर अट्ठाईस का, ठीक है। अट्ठाईस को देखेंगे, देखने वाले हैं, जो कि आपका ये घटना चक्र के बुक से लिएगा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो छठवां प्रैक्टिस सेट होगा। ओवरऑल अट्ठाईस प्रैक्टिस सेट है घटना चक्र के बुक से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसमें Allahabad High Court के एग्जाम्स के लिए ग्रुप सी, ग्रुप डी और स्टेनो, साथ ही साथ ड्राइवर के लिए जो पद निकला है, टोटल सौ क्वेश्चन पूछे जाने हैं, तो ये सभी आपको पता होगा, ठीक है। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पहला क्वेश्चन इसमें लेते हैं, तो दिया गया है, हिंदी का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, ठीक है। पुल्लिंग शब्द इसमें से बताना है, अंधेर, नकेल, मुंडेर और बटेर। इसमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द है ये बताना है। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका ए पार्ट, ठीक है। पुल्लिंग शब्द क्या है इसमें, ए पार्ट है अंधेर। अंधेर शब्द क्या होता है, पुल्लिंग शब्द होता है। बाकी इसमें जो शब्द है वो सारे क्या है, स्त्रीलिंग है, ठीक है। और साथ ही साथ मैंने दो मैराथन क्लास करवाया हुआ है, एक तो ओवरऑल पूरे दस प्रैक्टिस सेट एक साथ करवाया, इसके बाद एक मैथ का मैराथन है लगभग दस प्रैक्टिस का, एक उसमें सिर्फ मैथ ही मैथ के क्वेश्चन है, ठीक है। आपको लगभग ढाई सौ क्वेश्चन उसमें कवर अप हो रहे हैं, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। करंट अफेयर के लिए आप जो है आ, मैंने तीन वीडियो अपलोड किया है, तो आप उसको देख सकते हैं। आपके लिए आ, जो है Allahabad High Court exam के लिए जो है हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो निम्नलिखित शब्दों में से एक पुल्लिंग शब्द कौन सा है? इसमें से पुल्लिंग शब्द, पुल्लिंग शब्द बताएगा तो चाय दिया गया है, सिकंजी है, दही है और लस्सी है। तो दही क्या हो जाएगा, दही इसका राइट आंसर है। दही क्या होता है, पुल्लिंग शब्द है, ठीक है, जो कि इकारांत संज्ञाओं में अपवाद है। वैसे अगर देखा जाए तो जो दही लिक्विड में आता है, लेकिन इसको होना चाहिए स्त्रीलिंग, लेकिन अपवाद के रूप में इसको पुल्लिंग शब्द माना गया है, ठीक है। बाकी चाय, लस्सी, सिकंजी ये सभी क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। बात करने वाले हैं Allahabad High Court एग्जाम्स के ग्रुप सी एवं ग्रुप डी के बेस्ट बुक के बारे में, जो चक्षु प्रशासन प्रकाशन की है। आप इसको जो है देख सकते हैं। इसमें आपको टोटल पच्चीस प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, साथ ही साथ तीन सॉल्व पेपर के साथ टोटल ढाई हज़ार प्लस जो है आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि व्याख्या की दृष्टि से देखा जाए तो इसमें आपके लिए Allahabad High Court के लिए बुक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप इसको जो है देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से इसका जो है प्रश्न पत्र मतलब कि प्रैक्टिस सेट है, और इस प्रैक्टिस सेट के बाद इसका जो है नीचे सोल्यूशन दिया गया है जो कि व्याख्या सहित है, ठीक है। इस तरीके से आंसर दिया गया है जो कि सोल्यूशन सहित है। तो इसके आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है बुक। आपको खरीदने के लिए इसमें डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में जाना होगा, वहाँ पे आपको इसका लिंक दिया गया है ऑनलाइन, वहाँ से जाकर आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया पुस्तक रखी है, वाक्य में वचन क्या है? वाक्य में वचन क्या है? तो यहाँ पे वचन जो हो जाएगा एक किस प्रकार के वचन में है, तो ये एक वचन में है, ठीक है। पुस्तक रखी है एक वचन में, पुस्तक सब एक वचन होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन इसमें से अगर हम देखेंगे तो ए पार्ट हो जाएगा श्रा। श्रा व्यंजन क्या होता है? संयुक्त व्यंजन होता है। श्रा किससे मिलकर बनता है? तो सा और रा से मिलकर बनता है और इन दोनों मिलाकर श्रा हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, जिस संज्ञा शब्द से किसी के गुण, दोष और दशा आदि का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है क्वेश्चन नंबर फाइव का जगह सी पार्ट, ठीक है, भाववाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है, भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसने कुछ नहीं खाया, इसमें कुछ सब जो है किस सर्वनाम का बोधक है, कौन सा सर्वनाम इसमें डिनोट कर रहा है? कुछ, कुछ शब्द जो होता है उसने कुछ नहीं खाया, इसमें अनिश्चय वाचक सर्वनाम के अंतर्गत ये आता है, आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, अनिश्चयवाचक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौसम आज कुछ सुहावना सा है, इस वाक्य में सुहावना शब्द किसका परिचायक है? तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जो सुहावना शब्द है ये क्या है, ये विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण शब्द हो जाएगा, आंसर सी ऑप्शन है, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? C option. वह नौकर नहीं आया, इस वाक्य में वह शब्द कौन सा विशेषण है? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो ये सार्वनामिक विशेषण के रूप में यहाँ प्रयोग किया गया है, तो ए पार्ट इसका करेक्ट है, ठीक है। निम्नलिखित में से विशेष पद कौन सा है? विशेष पद की इसमें बात करेंगे तो हो जाएगा उमा। उमा शब्द क्या है? विशेष पद, जबकि कालिमा, मधुरिमा, मधुरिका और महिमा ये सभी क्या है? विशेषण है। सकर्मक क्रिया के उदाहरण बताना अगले प्रश्न में, तो सकर्मक इसमें से हो जाएगा पढ़ना, ठीक है, पढ़ना जो शब्द है ये सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। सकर्मक क्रिया मतलब जिस क्रिया के व्यापार का संचालन जो है करता करता हो परंतु फल जो है दूसरे पर पड़ता हो, तो वहां पर सकर्मक क्रिया होती है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कारक के कितने भेद होते हैं? कारक के भेदों की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे कारक की संख्या आठ मानी गई है, आंसर डी ऑप्शन है। जैसे कि कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन, ठीक है। जबकि संस्कृत साहित्य की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पर सिर्फ छह कारक होते हैं। वहाँ पे क्या होता है, संस्कृत साहित्य में संबंध कारक और संबोधन कारक की गणना नहीं होती। तो इस प्रकार आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। हिंदी में कारक की संख्या आठ है। चलिए, हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है, वाक्य में रेखांकित पद जो है इसमें कौन सा कारक है ये बताना है। तो यहाँ पे क्या है, बहन को पुस्तक देता है, इसमें को शब्द आ गया और को जो होता है यह संप्रदान कारक होता है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पुष्प का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा है? पुष्प का पर्यायवाची, पुष्प जो होता है वो फूल का पर्यायवाची होता है। इसमें से अगर हम देखेंगे तो आंसर सी ऑप्शन सही है, ठीक है। आंसर क्या है? सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर चौदह से लेकर अट्ठारह तक आपको ये गद्यांश को पढ़ना है और गद्यांश से उत्तर देना है। तो गद्यांश को आप लोग पढ़िएगा, हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। छलने की कला का हम किस प्रकार उपयोग करते हैं? तो छलने की कला का हम अगर देखेंगे तो खुलकर उपयोग करते हैं। यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, जो अगर हम देखेंगे तो खुलकर उपयोग करते हैं मतलब कि डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, ये गद्यांश के अनुसार इसका डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया गया है, राम मुंह में राम बगल में छुरी, इसका अर्थ इनमें से किस वाक्य से पता चलता है? तो यहाँ आप गद्यांश पढ़ेंगे तो इसमें अगर हम देखेंगे कि जिसका अर्थ आ, इसका अर्थ क्या होता है, मुंह में कुछ और मन में कुछ, अर्थात व्यवहार का तो दिखावा करना लेकिन मन में क्या होता है, कपट होता है। तो यहाँ पे आंसर की अगर हम बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, आंसर की बात करेंगे तो आंसर इसका हो जाएगा बी पार्ट, मुंह में कुछ और मन में कुछ होता है तो उसको कहते हैं मुंह में राम बगल में छुरी। हमने जीवन का अभिन्न अंग किसे बना लिया है? हमने जीवन का अभिन्न अंग किसे बना लिया है? क्वेश्चन नंबर सोलह की अगर हम बात करेंगे तो हमने जीवन का अभिन्न अंग पाखंड और दिखावे को बना लिया है। तो यहाँ आंसर राइट ए पार्ट हो जाएगा, पाखंड और दिखावा। यह जानते हुए कि बात गलत है हम उसके प्रति निष्ठा क्यों प्रकट करते हैं? क्योंकि यहाँ अगर आप पढ़ेंगे गद्यांश को तो यहाँ पे गजब, क्योंकि हमारे जीवन का अभिन्न अंग पाखंड और दिखावा बन गया है, ठीक है, तो आंसर सी ऑप्शन राइट है। चलिए गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक बताना है। गद्यांश के उपयुक्त शीर्षक की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, तो जब आप गद्यांश को पढ़ेंगे तो यहाँ पे आंसर निकल के आएगा डी पार्ट, पाखंड आधुनिक जीवन का सत्य। तो आंसर डी ऑप्शन सही है। पूरब और उत्तर के बीच की जो दिशा होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो पूरब पूरब और उत्तर के बीच की जो दिशा होती है उसको हम कहते हैं ईशान। क्या कहते हैं? ईशान कहते हैं। आंसर इसका बी ऑप्शन सही है, ठीक है, ईशान हो जाएगा। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे दक्षिण और पूर्व की दिशा को, ठीक है, दक्षिण और पूर्व की दिशा जो होती है उसको कहते हैं आग्नेय, आग्नेय कहते हैं, ठीक है, आग्नेय। दक्षिण और पूर्व की दिशा को आग्नेय कहते हैं। उत्तर और पश्चिम की दिशा को क्या कहते हैं? उत्तर और पश्चिम की दिशा को कहते हैं, उत्तर और पश्चिम की दिशा को कहते हैं वायव्य, ठीक है, वायव्य। और जो दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा होती है उसको कहते हैं नैऋत्य। तो ये सभी याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, इस लोकोक्ति का अर्थ बताना है। तो यहाँ पे इस लोकोक्ति का अर्थ हो जाता है किसी कार्य विशेष की उपेक्षा करके दूसरे कार्य को करना, किसी कार्य विशेष की उपेक्षा करके दूसरे कार्य को करना। आंसर इसका डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर अगर हम देखते हैं तो इक्कीस दिया गया है, तिरंगा में कौन सा समास है? तिरंगा, तिरंगा अगर हम बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा आपका आ, कौन सा समास, तो यहाँ पे द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है, बी पार्ट। क्यों हो जाएगा? क्योंकि द्विगु समास की जो परिभाषा उसमें होता है कि जिस समास का पहला पद संख्यावाचक हो और अंतिम पद संज्ञा हो उसे हम द्विगु समास कहते हैं। तो यहाँ पे तिरंगा में अगर कहते हैं तो इसका विग्रह जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन रंग वाला, ठीक है, विग्रह क्या हो जाएगा, तीन रंग वाला। तो यहाँ पे प्रथम पद जो आ जाता है वो आपका क्या आ जाता है, संख्या आ जाती है, और संख्या की वजह से यहाँ पे बी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को बताना, इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है? क्वेश्चन नंबर बाईस। तो यहाँ अगर हम देखते हैं रो, राम रोटी खाया तो गलत है, ठीक है, यहाँ पे गलती की गई, राम ने रोटी खाया है। तो यहाँ अगर हम देखते हैं तो रोटी शब्द क्या है, खाया है जो कि लिखा जो गलत है, क्योंकि रोटी शब्द जो है वो स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है। तो ये हो जाएगा राम ने रोटी खाई है। आंसर सी ऑप्शन इसका शुद्ध रूप से सही है, ठीक है।
अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ अगर हम देखते हैं अशुद्ध वर्तनी, तो इसकी जो देखते हैं समुज्ज्वल, ठीक है, समुज्ज्वल जो दिखा हुआ है कहाँ पे, ये डी पार्ट में, ये गलत है, ठीक है। डी पार्ट में जो समुज्ज्वल लिखा है ये गलत है, इसका जो अर्थ होता है मतलब सही रूप से लिखा जाता है जो वो बी पार्ट में लिखा हुआ है समुज्ज्वल, ये सही है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो गलत वाला बताना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, इस वाले पंक्ति में हमें बताना है कि कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो जहाँ देखिए जी है, ये कनक कनक आ गया तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, यमक अलंकार, तो आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे सर्वाधिक उपयुक्त शब्द का चयन करना है। लड़का बीमार है तो पढ़ने नहीं आया, यहाँ पे कौन सा हम प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे अव्यय शब्द आएगा, इसलिए लड़का बीमार है इसलिए पढ़ने नहीं आया, ठीक है, वाक्य को जोड़ देंगे। चलिए तो ये हो गया हिंदी के क्वेश्चन। अब हमारे आगे मैथ के क्वेश्चन, तो चलिए मैथ के क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस दिया गया है, मैथ से है कि एक पाई चार्ट आपको सामने दिख रहा होगा, दिया गया है, और इसमें हमें बताना है इस पाई चार्ट को पढ़ के क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो यहाँ अगर हम देखते हैं, देखिए पाई चार्ट में दिया गया है क्रिकेट का बीस परसेंट, टेनिस पंद्रह परसेंट, फुटबॉल दस परसेंट, बास्केटबॉल बारह, हॉकी तेरह परसेंट और अन्य तीस परसेंट के व्यवधान पर ये क्या है कि विशेष वर्ग विशेष वर्ष के दौरान विभिन्न खेलों पर राज्य द्वारा किए गए व्यय को दर्शाया गया है, ठीक है। क्रिकेट पर बीस परसेंट दर्शाया गया है। तो बताना क्या है कि यदि वर्ष के खेलों के दौरान व्यय की गई कुल राशि जो थी इतना था जितना लिखा हुआ है, तो क्रिकेट और हॉकी पर कुल मिलाकर कितनी राशि व्यय में किया गया था ये बताना। तो क्रिकेट और हॉकी की बात कर रहा है, तो क्रिकेट हॉकी पर कुल व्यय राशि परसेंटेज में अगर हम देखते हैं तो कितना है, तो वो दिया गया है बीस क्रिकेट का है और हॉकी का है तेरह, ठीक है। तो हमारा आ जाता है बीस प्लस तेरह तैंतीस, तो तैंतीस परसेंट जो है कुल व्यय आ जाता है दोनों मिलाकर। तो हमें पूछा गया है कि इन पर राशि कितना था, तो हम क्या करेंगे तैंतीस परसेंट बटे सौ कर देंगे, ठीक है, और इंटू ये पचहत्तर दो बार जीरो फिर तीन बार जीरो से गुणा कर देंगे, तो हमें कुल राशि पता चल जाएगी। यहाँ से दो शून्य कैंसिल हो जाएगा, तैंतीस गुणे पचहत्तर आप करिएगा तो इसका मान क्या आ जाएगा टू फोर सेवन फाइव और ये तीन जीरो बचेगा तो ये तीन जीरो, इतना रुपया जो है खर्च किया गया था हॉकी और क्रिकेट पर। तो answer two four seven five हो जाएगा, ठीक है, चौबीस लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, आंसर बी पार्ट करेक्ट है। तो इस तरीके लगा लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, दिया गया है कि एक चतुर्भुज है ए बी सी डी पर एक परिवृत्त निर्मित किया गया, ठीक है। अब परिवृत्त निर्मित किया मतलब चतुर्भुज के चारों ओर क्या है वृत्त बनाया गया। तो मान लेते हैं कोई ये चतुर्भुज के अंदर, चतुर्भुज के ऊपर क्या है परिवृत्त है, ठीक है। इस तरीके से कोई चतुर्भुज है एक, ये हो गया आपका चतुर्भुज जो कि ये परिवृत्त के अंदर जो है निर्मित है। तो हो गया। अब ये क्या कह रहा है, ए बी सी डी एक जो है चतुर्भुज है, तो यहाँ पर इसका मान रख देते हैं ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी, ये हो गया। अब क्या कह रहा है इसमें कि कोण डी ए बी बराबर सौ डिग्री और कोण ए डी बी बराबर पैंतीस डिग्री और कोण सी डी बी बराबर चालीस डिग्री। तो हमें डी बी सी का मान ज्ञात करना है कोण में ही। तो यहाँ देखिए कोण D A B, D A B मतलब इसका वैल्यू कितना दिया गया है, हंड्रेड डिग्री दिया गया है, ठीक है। और A D B, A D B, A D B मतलब कि ये इस तरीके से ये डी बी बताया गया है, तो ये वाला जो कोण है ए डी बी, ठीक है, ये कोण कितना है, ये हमारा दिया गया है ए डी बी बराबर थर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, थर्टी फाइव डिग्री हो गया। फिर इसके बाद कह रहा है कि कोण का मान दिया गया ए डी बी पैंतीस डिग्री और C D B, C D B, C D B का मान कितना दिया गया, कोण सी डी बी का मान फोर्टी दिया गया है, चालीस डिग्री, यानी कि इसको और जोड़ दे चालीस डिग्री मान दिया गया। तब हमें निकालना कोण डी बी सी का मान, ये वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है, ये वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कोण D B A, D B A, D B A का मान क्या हो जाएगा, इस वाले की वैल्यू क्या हो जाएगी, इस वाले की वैल्यू क्या हो जाएगी। तो देखिए त्रिभुज जो बन रहा है हमारा A B D, A B D में तीनों भुजाओं का कोण का योग क्या होता है, वन एट्टी होता है। तो हमारा एक भुजा इसमें है सौ डिग्री, दूसरी भुजा है पैंतीस डिग्री और तीसरी भुजा हम मान लेते हैं एक्स, ये बराबर हो जाएगा वन एट्टी डिग्री के। तो यहाँ पे हो जाएगा एक सौ पैंतीस डिग्री प्लस एक्स बराबर वन एट्टी डिग्री, ठीक है। इसके तरीके से हम पक्षांतर कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका one eighty minus one thirty five, घटाएंगे इसको तो क्या वैल्यू आ जाएगी आपकी फोर्टी फाइव वैल्यू। तो आपका एक्स का मान क्या आ गया फोर्टी फाइव, ठीक है, मतलब कि कोण बी, कोण डी बी ए का मान फोर्टी फाइव डिग्री। अब चूंकि जो त्रिभुज चतुर्भुज है वो क्या होता है, चतुर्भुज जो होता है चक्रीय है, ए बी सी डी क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है, ठीक है। चक्रीय चतुर्भुज मतलब वृत्त के अंदर अगर बनता है तो चक्रीय चतुर्भुज होता है, ठीक है। चारों भुजाओं मतलब चारों भुजाओं से क्या होती है, वृत्त की परिधि पर होती है। तो जब ये चक्रीय चतुर्भुज होता है तो इसमें क्या होता है, इसमें मान होता है कोण ए बी सी प्लस कोण ए डी सी, कोण ए बी सी, कोण ए बी सी क्या हो जाएगा, कोण ए बी सी पूरा ये, और कोण A D C, A D C मतलब कि ये पूरा कोण, तो ये दोनों क्या होता है वन एट्टी के बराबर होता है ये मान, ठीक है। अगर चक्रीय चतुर्भुज तो इन दोनों का योग वन एट्टी डिग्री होता है। तो यहाँ पर हमें कोण ए बी सी का मान क्या ज्ञात पता है, कोण ए बी सी हमें पता है पैंतालीस डिग्री प्लस दूसरा जो कोण है उसका मान हमें नहीं पता तो उसको हम मान लेते हैं वाई, ये हो जाएगा। प्लस कोण ए डी सी में क्या पता है, तो कोण ए डी सी में पैंतालीस प्लस पैंतीस दोनों पता है तो दोनों लिखते हैं, पैंतीस प्लस चालीस ये पता है, यहाँ पे हो जाएगा वन एट्टी डिग्री।
ठीक है, इसको हमने y माना है। अब ये क्या करें, पैंतीस और चालीस, चालीस तीस सत्तर पाँच पचहत्तर हो जाएगा, और पचहत्तर प्लस पैंतालीस ये हो जाएगा, तो पचहत्तर प्लस पैंतालीस हो जाएगा आपका one eighty, sorry one twenty, तो वन एट्टी इधर बराबर के हो जाएगा, तो y बराबर हो जाएगा one eighty minus one twenty. One eighty minus one twenty करेंगे तो y का मान हमें क्या पता चल जाएगा, one eighty minus one twenty, y बराबर हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो y का मान हमारा क्या आ जाएगा, साठ डिग्री वैल्यू आ जाएगी इसकी, साठ डिग्री वैल्यू आ जाएगी। जो हमने माना था, जो निकालना था, ये साठ डिग्री वैल्यू इसकी हो जाएगी। तो राइट आंसर इसका साठ डिग्री इस तरीके से हो जाएगा, आंसर ए पार्ट, ठीक है। इस तरीके से हम निकाल लेंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। दिया गया त्रिभुज एक्स वाई जेड, त्रिभुज दिया गया कोई एक्स वाई जेड, और इसमें कहा गया है कि सी क्या है, इस त्रिभुज का परिकेंद्र है, ठीक है। सी क्या है, इस त्रिभुज का परिकेंद्र है, सी परिकेंद्र हो गया। अब ये क्या कह रहा है कि कोण ए डी बी, सॉरी कोण वाई का मान पचास डिग्री, मतलब इसका मान कितना है पचास डिग्री, इसका मान कितना है साठ सत्तर डिग्री दिया गया है, ठीक है। तो हमें वैल्यू क्या ज्ञात करनी है, हमें वैल्यू ज्ञात करनी है इसकी, जो कि एक्स एक्स वाई और जेड, इस तरीके से वैल्यू हमें एक्स की ज्ञात करनी है कि एक्स का मान क्या होगा, कोण वाई सी जेड का मान क्या है, सॉरी हमें वाई सी जेड का मान ज्ञात करना है, मतलब कि हमें इस कोण का मान ज्ञात करना है, ठीक है। एक इधर अगर मिला देते हैं और इसके बाद एक इधर मिला देते हैं इन दोनों का, तो ये जो हमारा कोण बनता है ये ये हमें ज्ञात करना है कि क्या हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए जब कोई केंद्र क्या होता है जिसमें दिया गया है कि त्रिभुज का परिकेंद्र क्या है सी, अगर सी परिकेंद्र दिया गया है तो यहाँ पे वैल्यू होती है, जब सी परिकेंद्र होता है तब हमारा एक वैल्यू निकल के आता है, वो है कोण वाई, कोण वाई सी जेड बराबर होता है दो गुणे कोण Y X Z, X Z, कोण वाई एक्स जेड, ठीक है, एक्स जेड, मतलब कि वाई सी जेड बराबर कितना हो जाएगा, ये इस कोण के दुगना के बराबर होगा। ये हमारा एक थ्योरम होता है। तो इसी को अगर हम अप्लाई करते हैं तो हम पहले कोण एक्स निकालते हैं, कोण एक्स निकालेंगे तभी हो पाएगा। कोण एक्स का मान कैसे निकालेंगे, क्योंकि त्रिभुज एक्स वाई और जेड है तो इसमें तीनों कोण क्या हो जाएंगे, वो जो हो जाएंगे वन एट्टी डिग्री के। तो वाई का मान कितना पता है पचास, प्लस जेड का मान सत्तर, प्लस एक्स का वैल्यू हम मान लेते हैं पता नहीं है तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स बराबर ये हो जाएगा वन एट्टी डिग्री के, तो सत्तर पचास एक सौ बीस, तो एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस, तो एक्स बराबर साठ डिग्री। तो हमारी ये वैल्यू कितनी आ जाएगी साठ डिग्री। अब जब ये वैल्यू साठ डिग्री आएगी तो हम इसको निकाल सकते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ये बराबर हो जाएगा दो गुणे साठ, तो दो गुणे साठ मतलब एक सौ बीस डिग्री। तो हमारी फाइनली कोण सी का मान कितना आ जाएगा एक सौ बीस डिग्री आ जाएगा, ठीक है। कोण सी का मान कितना आ जाएगा एक सौ बीस डिग्री, जो कि हमारा किस में दिया गया है सी पार्ट में दिया गया है। तो इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, question number twenty nine. Question number twenty nine दिया गया है एक त्रिकोणमिति सवाल, one minus sine upon cos A plus cos A upon one minus sine A. अब इसको हमें सरल करना है, सरल करके हमें इसका मान निकालना है कि क्या हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगर हम सरल करते हैं कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम इसका ले लेंगे एल सी एम दोनों का। एल सी एम हमारा हो जाएगा कॉस ए एक ब्रैकेट में वन माइनस साइन ए हो जाएगा, ठीक है, साइन ए हो जाएगा। ऊपर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से देखिए कॉस ए कॉस ए कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा वन माइनस साइन ए, जो कि ऊपर यहाँ पे one minus sine A already है तो ये दो हो जाएगा, तो यानी कि वन माइनस साइन ए का होल स्क्वायर हो जाएगा। प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो कॉस ए स्क्वायर मतलब कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा। अब वन माइनस साइन ए इसका होल स्क्वायर, इसको हम ओपन करते हैं a plus b a minus b का होल स्क्वायर के फार्मूले पर, तो one square minus sine square A और ये हो जाएगा मतलब प्लस आएगा a plus b a square plus b square minus two a b, तो माइनस टू साइन ए हो जाएगा इंटू वन तो वन हो जाएगा, प्लस हमारी वैल्यू इधर दिया गया कॉस स्क्वायर ए, तो इसको लिख लेते हैं। नीचे जो दिया गया cos A into one minus sine A. अब देखिए ऊपर क्या है, वन माइनस साइन स्क्वायर है, ठीक है, तो साइन स्क्वायर है, यहाँ पे देखिए sine square A plus cos square है, इसका मान क्या होता है sine square A plus cos square A, तो ये समीकरण है, इसका मान होता है वन, तो हमारा हो जाएगा one plus one minus two sine A upon cos A into one minus sine A, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा two minus two sine A, ठीक है, two minus two sine A हो जाएगा, तो two minus two sine A अगर हम इसको अलग अलग करते हैं तो यहाँ से देखिए two minus two sine A में हम क्या कहते हैं टू कॉमन कर लेते हैं तो बच जाएगा हमारा one minus sine A upon cos A upon one minus sine A, ठीक है, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। यहाँ से क्या हो जाएगा, अब ये वन माइनस जो साइन ए है ये हो जाएगा कैंसिल, ठीक है, ये हमारी जो वैल्यू है one minus sine A, one minus sine A जो है हमारी one minus sine A one minus sine A से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या two upon cos A, two upon cos A बचा है, जिसको हम लिख सकते हैं two into one upon cos A को लिख सकते हैं सेक ए, ठीक है, तो यहाँ आंसर ये हो जाएगा हमारा फाइनली टू सेक ए हो जाएगा, टू सेक ए जो कि ए पार्ट में दिया गया। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस क्या दिया गया है, चलिए।
तीस दिया गया कि एक बगीचे की उस त्रिकोणीय त्रिभुज त्रिकोणीय फूलों की क्यारी का क्षेत्रफल क्या है जिसका परिमाप बीस मीटर है और उसकी दो भुजाएं पाँच और छः मीटर है। ठीक है, त्रिकोणीय कोई फुलवारी है, क्यारी है, तो त्रिकोणीय क्यारी मतलब ती बना लेते हैं इस तरीके से, एक त्रिभुज है, कोई एक त्रिभुज है त्रिकोणीय क्यारी जिसका एक एक है पाँच मीटर, दूसरा उसकी भुजा छः मीटर, तीसरा हम मान लेते हैं एक्स है। ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो देखिए परिमाप बीस मीटर, तो त्रिभुज का परिमाप का क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग, तो यहाँ पे परिमाप क्या हो जाएगा पाँच प्लस छः प्लस एक्स, ये दिया गया है परिमाप बराबर बीस, तो बीस के बराबर कर तो छः पाँच ग्यारह, तो एक्स बराबर हो जाएगा बीस माइनस ग्यारह, तो एक्स बराबर हो जाएगा नौ, एक्स बराबर कितना आ जाएगा नौ, नौ मीटर हो जाएगी तीसरी भुजा। तो यहाँ से अगर हम एस निकालते हैं एस, ठीक है, तो कितना हो जाता है A plus B plus C by two, तो एस हो जाएगा पाँच प्लस छः प्लस नौ बाई टू, यानी कि छः पाँच ग्यारह नौ बीस बाई टू, तो बीस बाई टू बराबर ये हो जाएगा एस दस मीटर। हमारा एस कितना आ जाएगा दस मीटर। ठीक है, अब हमें क्यारी का क्षेत्रफल निकालना है, तो त्रिभुज है तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए फार्मूला क्या होता है, अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये होता है under root S S minus A S minus B S minus C. ठीक है, ये हमारा जो है फार्मूला होता है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे, चूंकि क्षेत्रफल नहीं निकालना तो अंडर रूट करेंगे, एस का मान है दस, दस माइनस ए मतलब दस माइनस पाँच, दस माइनस बी मतलब दस माइनस छः और हो जाएगा दस माइनस सी मतलब दस माइनस नौ। सॉल्व कर लिएगा इसको, अंडर रूट दस गुणे पाँच गुणे चार और गुणे दस में से नौ जाए एक। ठीक है, फिर इसके बाद दस को तोड़ेंगे, पाँच गुणे दो गुणे पाँच गुणे चार गुणे वन। ठीक है, अब ये दो पाँच है तो बाहर आ जाएगा, रूट है तो ये पाँच हो जाएगा, और इसके बाद चार है तो चार में एक दो वापस बाहर आएगा और एक दो बचेगा अंदर तो दो अंडर रूट करके बच जाएगा। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा दस रूट टू मीटर स्क्वायर, जो कि आपका यही फार्मूला, यही आंसर हो जाएगा दस रूट टू मीटर स्क्वायर। कहाँ पर दिया गया है इसका वैल्यू, कौन से दस रूट टू, तो दस रूट टू दिया गया डी पार्ट में, आंसर ये हो जाएगा। इसका क्षेत्रफल क्या है दस रूट टू मीटर स्क्वायर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीस हो गया। अब देखते हैं इकतीस number question, thirty one number question दिया गया है, क्या दिया गया है, दस अभाज्य संख्याओं का औसत कितना होगा यह पूछा गया। तो प्रथम दस अभाज्य संख्या कौन सी है, दो है पहली, दूसरी तीन है, फिर आता है पाँच, फिर सात, फिर ग्यारह, फिर आ जाता है आपका तेरह, फिर आ जाता है सत्रह, फिर आ जाता है उन्नीस, फिर आ जाता है ट्वेंटी थ्री, फिर आ जाता है ट्वेंटी नाइन। ये प्रथम दस अभाज्य संख्याएं हो गई। ठीक है, तो इनका औसत इनको जोड़ लेंगे और इनकी जितनी संख्या है उनसे डिवाइड कर देंगे तो हमें एवरेज पता चल जाएगा। तो आपका आ जाएगा एक सौ उनतीस बटे दस, यानी कि बारह दशमलव नौ इसका क्या हो जाएगा एवरेज हो जाएगा। ठीक है, बारह दशमलव नौ इसका average, answer A part correct.
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ठीक है, थर्टी टू क्या है, बत्तीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि तीन संख्याओं का औसत दिया गया है तीस, पहली संख्या दूसरी की दो बटे तीन गुनी है और दूसरी संख्या तीसरी की तीन बटे चार है। तो पहली संख्या हमें ज्ञात करना है, तो मान लेते हैं, माना पहली जो संख्या हमारी वो कितनी हो जाएगी, पहली संख्या हमारी x है, तो हमारी तब दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या के लिए क्या कंडीशन दिया गया है, दूसरी संख्या बराबर हो जाएगी दो बटे तीन, दो बटे तीन गुनी है, ठीक है, पहली संख्या जो है दूसरी संख्या की दो बटे तीन है, तब हमारी दूसरी संख्या हो जाएगी तीन गुनी है, यानी कि दो तीन एक्स बटे चार। सॉरी यहाँ पे हम पहली संख्या नहीं मांगे मानेंगे, यहाँ पे हम मानेंगे तीसरी संख्या, ठीक है, क्योंकि तीसरी संख्या से ज़्यादा इजी होगा। तीसरी संख्या अगर हम x मान लेते हैं तो हमारी दूसरी संख्या जो है क्या, दूसरी संख्या जो है तीसरी की तीन बटे चार है दिया गया है, तो दूसरी संख्या हो जाएगी तीन बटे चार। तो इसी प्रकार फिर हम अगर निकालते हैं, इसी प्रकार हम पहली संख्या अगर निकालते हैं तो पहली संख्या के बारे में क्या कंडीशन दिया गया है कि दूसरी की है दो बटे तीन गुनी है, तो दूसरी हमारी कितनी संख्या है तीन एक्स बटे चार, ठीक है, तीन एक्स बटे चार है, तो ये इसकी क्या है दो बटे तीन गुनी है, तो गुणे दो बटे तीन कर देंगे, यहाँ से तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, दो से दो कैंसिल, चार कैंसिल हो जाएगा, एक्स बाई टू बचेगा, तो हमारी पहली संख्या आ जाएगी एक्स बाई टू। अब प्रश्न के अनुसार तीनों संख्याओं का औसत दिया गया है, तो तीनों संख्याओं का योग जो होगा वो कितना हो जाएगा तीस, औसत दिया गया तीस, तो तीनों का योग, ठीक है, तीनों का योग कितना हो जाएगा, तो तीस गुणे तीन कर देंगे, तो ये हमारा तीनों का योग निकल के आ जाएगा। अब तीनों को हम जोड़ते हैं, तीन संख्या हमारी x है पहली, तीसरी plus three x by four plus x by two, ये हो जाएगा तीस गुणे तीन के। सॉल्व करिए, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका एल सी एम लेंगे, चार एल सी एम हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा four x plus three x plus two x बराबर हो जाएगा नब्बे के, ठीक है, चार तीन सात दो नौ एक्स बटे चार बराबर नब्बे के, तो नौ दाई नब्बे ये हो जाएगा, तो एक्स बराबर चालीस के, एक्स बराबर कितना हो जाएगा चालीस। आंसर इसका एक्स बराबर चालीस, यानी कि कौन सा सही है, एक्स बराबर चालीस जो आया ये हमने माना था तीसरी संख्या, तो ये हमारी तीसरी संख्या, ये आंसर नहीं होगा, माफ करिएगा, तीसरी संख्या हमारी क्या है निकल आई। अब जब तीसरी संख्या हमारी निकल आई तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, जो हमें पूछा गया, पूछा क्या गया, पहली संख्या ज्ञात करिए, तो पहली संख्या हमारी क्या है एक्स बाई टू, तो चालीस हमारी तीसरी है, एक्स है, तो एक्स बाई टू कर देंगे तो दो बीस, तो हमारा मान आ जाएगा बीस, तो आंसर डी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, बीस बीस हो जाएगी पहली संख्या। दूसरी संख्या थ्री एक्स बाई फोर है, तो यहाँ पे चालीस का मान रखेंगे, तीन गुणे चालीस बटे चार, चार दाई चालीस, तो तीस दूसरी संख्या हो जाएगी और पहली संख्या तीसरी संख्या हमारी चालीस आई है। पूछा गया है सिर्फ पहली संख्या, तो पहली संख्या हो जाएगी बीस। चलिए।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री दिया गया है, सरल करना है, इसको सरल करिएगा। देखिए ए ए ए मतलब अगर ए मान लेते हैं पॉइंट नाइन सिक्स को, तो ए बराबर ए दिया गया है पॉइंट नाइन सिक्स और बी बराबर अगर हम मान लेते हैं पॉइंट जीरो फोर, तो क्या दिया गया है A cube plus B cube ऊपर दिया गया है, अगर हम इसको मान लेते हैं तो ठीक है, और नीचे क्या हो जाएगा ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर, मतलब कि A square minus A B plus B square, ये नीचे हो जाएगा। अब ये किसी का फार्मूला, किसका फार्मूला, अगर A cube plus B cube का फार्मूला लगाते हैं तो क्या हो जाता है, तो ये हमारा बनता है ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा B A square minus A B plus B square, ये हो जाएगा बटे क्या दिएगा A square minus A B plus B square. इसको कैंसिल कर देंगे तो हमारा बचेगा क्या, ए प्लस बी फाइनली बच जाएगा। ए प्लस बी हमने माना क्या था point nine six plus point zero four, इसको अगर हम जोड़ देंगे तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी वन के। तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा वन, राइट आंसर क्या हो जाएगा वन, आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपको करना है, ये सरल करना है, सरल करके इसका आंसर बताइएगा ऑप्शन में क्या हो जाएगा इसका answer. Question number thirty five, thirty five क्या दिया गया, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि आठ बटे सात और पाँच बटे छः दोनों के व्युत्क्रमांति के योग का व्युत्क्रमांति क्या होगा। तो देखिए आठ बटे सात का इन्वर्सन ये देखेंगे तो क्या हो जाएगा सात बटे आठ, और पाँच बटे छः का इन्वर्सन क्या होता है तो छः बटे पाँच, इसको जो उल्टा कर देंगे व्युत्क्रमांति मतलब उल्टा। अब इन दोनों का योग करेंगे सात बटे आठ प्लस छः बटे पाँच कितना हो जाएगा तो चालीस हो जाएगा इसका एल सी एम, आठ पंचे चालीस तो सात पच्चे पैंतीस प्लस पाँच अट्ठे चालीस तो आठ छः अड़तालीस, जोड़िएगा तो पैंतीस प्लस अड़तालीस हो जाएगा तिरासी बटे चालीस। हमारा योग ये आ गया तिरासी बटे चालीस। आप कह रहा है कि जो योग आया इसका व्युत्क्रमांति क्या हो जाएगा, तो हम इसको पलट देंगे तो इसका व्युत्क्रमांति हो जाएगा चालीस बटे तिरासी, और यही हमारा आंसर चालीस बटे तिरासी जो कि डी पार्ट में दिया गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। दिया गया है एक्स क्यूब माइनस आठ, एक दिया गया है x cube minus six x square plus बारह एक्स माइनस आठ, और तीसरा दिया गया है x cube minus four x square plus four x. इन तीनों का हमें निकालना H C F, H C F मतलब मासा महत्तम समापवर्तक निकालना है। अब जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है इन तीनों का वही हमारा एच सी एफ हो जाएगा। एक्स क्यूब माइनस एट को अगर हम लिखते हैं x cube minus two cube, तो a minus a cube minus b cube का फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एक ब्रैकेट में एक्स माइनस टू और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा x square plus four plus two x. इसी प्रकार अगर हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हमारा वैल्यू आ जाएगा एक्स माइनस टू, ठीक है, एक्स स्क्वायर plus four minus four x, ये वैल्यू आ गई। इसी प्रकार इसको अगर हम फार्मूला सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा, तो यहाँ से इसका वैल्यू आ जाएगा x minus two x minus two into x, ये इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो तीनों में कौन सा सबसे ज़्यादा कॉमन है, तो x minus two x minus two x minus two ही कॉमन है सभी तीनों में, तो यही हमारा एच सी एफ हो जाएगा एक्स माइनस टू। इन तीनों समीकरणों का एच सी एफ क्या हो जाएगा, एक्स माइनस टू। आंसर इसका बी पार्ट करेक्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, ठीक है, thirty seven thirty seven number question easy है। पाँच घंटे एक साथ बजती हैं और वो क्रमशः पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। हमें एक घंटे बीस मिनट में कितनी बार एक साथ बजती हैं ये बताना है, ठीक है। तो इनका हम क्या कर ले कर लेंगे, सबसे पहले हम एल सी एम ले लेंगे इनका, ठीक है। पाँच गुणे एक, पाँच गुणे दो, पाँच गुणे तीन, पाँच गुणे दो गुणे दो और पाँच गुणे पाँच। अब इनका एल सी एम अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे पाँच गुणे एक, एल सी एम क्या हो जाएगा इनका, यहाँ से दो आ जाएगा, दो गुणे दो दो बार है, गुणे तीन गुणे पाँच गुणे पाँच, ये एल सी एम हो जाएगा। ये टोटल हो जाएगा थ्री हंड्रेड, तो ये थ्री हंड्रेड सेकेंड आ जाएगा, थ्री हंड्रेड आ गया। आप क्या कह रहा है कि चूंकि एक घंटे बीस मिनट में क्या बजने वाल बजने की कुल संख्या बताना, ठीक है, एक साथ बजने की कुल संख्या, घंटियों में बजने की संख्या, कुल संख्या कितनी बार बजेगी ये बताना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वन प्लस छत्तीस सौ प्लस बारह सौ बटे तीन सौ, ठीक है। तो यहाँ पे इसको अगर हम इस तरीके से डिवाइड करेंगे, छत्तीस सौ सेकंड मतलब एक घंटे को अगर हम छत्तीस सौ सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो इस तरीके से छत्तीस सौ प्लस बारह सौ और बटे तीन सौ से डिवाइड कर देंगे, तो ये हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा, सोलह आ जाएगा प्लस वन आ जाएगा, यहाँ पे जगह सत्रह बार, तो सत्रह बार इसका राइट आंसर हो जाएगा डी पार्ट करेक्ट, ठीक है। चलिए question number thirty eight, question number thirty eight दिया गया है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, दो संख्या है, तीसरी संख्या से क्रमशः बीस परसेंट और अस्सी परसेंट अधिक है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंट अधिक है। अब देखिए बीस परसेंट अधिक है, बीस परसेंट मतलब कि एक बटे पाँच, मतलब कि अगर बात करें बीस परसेंट अधिक है, दो संख्या है पहली से तीसरी, तो पाँच है तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, छः हो जाएगी हमारी। इसके बाद कह रहा है कि अस्सी परसेंट अधिक है, मतलब कि आठ बटे दस, यानी कि ये हो जाएगा चार बटे पाँच, यानी कि एक संख्या पाँच है तो हमारी पाँच चार नौ इससे अधिक है, ठीक है। तो बताना है पहली संख्या दूसरी का कितना परसेंट है, तो पहली संख्या दूसरी का कितना परसेंट है ये बताना है। तो हमारा हो जाएगा पहली संख्या छः बटे नौ करेंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे तो ये परसेंट निकल आएगा पहली और दूसरी में। छः बटे नौ, दो तैया छः, दो नहीं तीन दूनी छः, तीन त्रिका नौ, यानी कि दो सौ बटे तीन आ जाएगा। दो सौ बटे तीन करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, तीन छः अठारह, तीन छः अठारह, तीन छः अठारह, इस तरीके से आपका छियासठ सही दशमलव छियासठ परसेंट आ जाएगा।
इतना परसेंट अधिक हो जाएगा, ठीक है। आंसर जो है सी पार्ट करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन दिया गया एक परीक्षा में गणित में छियासठ परसेंट और अंग्रेजी में सत्तर परसेंट उत्तीर्ण होते हैं। यदि बीस परसेंट अभ्यर्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए, मतलब फेल हो गए, तो तीन सौ पचास अभ्यर्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हो गए, तो कितने अभ्यर्थी परीक्षा में बैठे थे? तो हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है कि इसमें उत्तीर्ण हुए विद्यार्थियों का प्रतिशत कितना है, ठीक है। तो देखिए अगर हम बात करेंगे कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी का प्रतिशत कितना है, तो कुल कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी का प्रतिशत तो ये हो जाएगा सौ माइनस बीस, बीस बीस फेल हो गए हैं, बीस घटा देंगे तो हमारा आ जाएगा अस्सी परसेंट टोटल उत्तीर्ण हुए हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं मान लेते हैं दोनों विषयों में दोनों विषय में उत्तीर्ण विद्यार्थी, दोनों विषय में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का परसेंटेज जो है वो एक्स परसेंट है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको ग्राफ से समझिएगा। ये मान लेते हैं इस तरीके से है, ये हो गए इंग्लिश वाले उत्तीर्ण विद्यार्थी और ये हो गए मैथ वाले उत्तीर्ण विद्यार्थी पास। और यहाँ पे अगर हम देखते तो एक्स उत्तीर्ण है तो एक्स परसेंट दोनों में उत्तीर्ण है तो एक्स कर देंगे। अब देखिए छियासठ परसेंट गणित में उत्तीर्ण है तो छियासठ माइनस एक्स कर देंगे तो हमारा मैथ आ जाएगा। और ओवरऑल अगर देंगे सत्तर परसेंट अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए तो सत्तर माइनस एक्स करेंगे तो हमारा अंग्रेजी वाला मतलब क्लियर आ जाएगा कितने परसेंट अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार क्या कह रहा है कि छियासठ minus x plus x plus सत्तर माइनस एक्स ये बराबर के अस्सी के दिया गया, ठीक है। टोटल उत्तीर्ण अभ्यर्थी के बराबर के दिया गया, ठीक है। इनको अगर हम जोड़ते हैं तो यहाँ से हम x की वैल्यू पता कर लेंगे। तो x minus x plus x, तो एक एक्स दो एक्स कट जाएगा, छियासठ प्लस सत्तर कितना हो जाएगा, तो सात छः तेरह, एक सौ छत्तीस माइनस एक्स बराबर अस्सी के, तो यहाँ पे x बराबर हो जाएगा एक सौ छत्तीस माइनस अस्सी के, ठीक है। पक्षांतर करिएगा इधर उधर तो निगेटिव नहीं रहेगा, पॉजिटिव हो जाएगा। यहाँ पे आपका बच जाएगा छप्पन परसेंट, तो x बराबर छप्पन परसेंट। क्या माना था हमने, ये दोनों विषय में उत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हैं, छप्पन परसेंट है। यानी कि अब दोनों विषय में जो उत्तीर्ण अभ्यर्थी हमारे पास छप्पन परसेंट आ गए और हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि ये तीन सौ पचास अभ्यर्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण है, मतलब कि छप्पन परसेंट बराबर तीन सौ पचास विद्यार्थी के। तो यहाँ अब जब छप्पन परसेंट पता चल गया तो हमें कितने अभ्यर्थी थे, इसको हंड्रेड परसेंट से मान लो तो हम निकल आएगा, तो तीन सौ पचास बटे छप्पन इंटू हंड्रेड करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा, इसको काट पीट लीजिएगा और सात अट्ठे छप्पन, सात पच्चीस पैंतीस, पचास, ठीक है। इस तरीके से हमारा दो मतलब चार दूनी आठ, चार पच्चीस चौका सौ, और दो से काटेंगे ये भी पच्चीस, तो पच्चीस गुणे पच्चीस मतलब छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस अभ्यर्थी क्या हुए थे, संख्या है टोटल। तो छः सौ छः सौ पच्चीस अभ्यर्थी बैठे थे। आंसर डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको लगाएंगे, आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस क्या दिया गया है, चालीस नंबर क्वेश्चन, एक दुकानदार कमीजों पर आ, कमीजों की खरीद पर एक स्कीम प्रस्तुत करता है। एक ही प्रकार की दो खरीदो और मुफ्त पाओ, मतलब दो कमीज खरीदो एक मुफ्त ले जाओ। एक कम, कमीज का क्रय मूल्य मतलब खरीद उसका कितना है, तीन सौ रुपये है। यदि वो तीस परसेंट लाभ अर्जित करना चाहता है तो कमीज का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए एक कमीज का क्या दिया गया है, क्रय मूल्य, ठीक है। एक कमीज का एक कमीज का क्रय मूल्य कितना दिया गया है, क्रय मूल्य दिया गया है तीन सौ रुपये। और कह रहा है कि चूंकि इसलिए तीन कमीज का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तीन कमीज का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तीन गुणे तीन सौ यानी कि नौ सौ रुपये, ठीक है। इसलिए तीस परसेंट लाभ पर अगर हमें बेच बेचना है उसको, तो तीन कमीज का जो है एस पी, तीन कमीज का सेलिंग प्राइस मतलब कि विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, तो नौ सौ है उसका क्रय मूल्य, तो तीस बटे एक सौ तीस बटे हंड्रेड से गुणा कर देंगे तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगी, तेरह नवैया एक सौ सत्तर, तो ग्यारह सौ सत्तर रुपये उसका कमीज का रेट हो जाएगा। क्योंकि दो कमीज पर एक फ्री है, ठीक है, दो कमीज पर एक जो है फ्री है कमीज, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, तो एक कमीज का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, फिर एक कमीज का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, तो ग्यारह सौ सत्तर बटा तीन माइनस एक यानी कि दो, तो ग्यारह सौ सत्तर बटे दो यानी कि दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह, एक दो पंचे दस रुपये। तो एक कमीज का मूल्य हमें पाँच सौ पचासी रुपये रखना होगा, इस पर बेचना चाहिए तो उसको तीस परसेंट का लाभ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस के बाद इकतालीस, इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन इकतालीस दिया गया है कि चौंतीस वस्तुओं का विक्रय मूल्य ये दिया गया है अड़तीस वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर, ठीक है। यानी कि अगर हम इसको अनुपात रेशियो में लिखते हैं तो ये हो जाएगा एस पी बटे अड़तीस, ये अनुपात के सी पी बटे चौंतीस हो जाएगा। यानी वो खरीदता चौंतीस रुपये में, बेचता कितने में है, अड़तीस में, तो उसको चार रुपये का लाभ होता है। चार रुपये का लाभ होता है किस पर, चौंतीस रुपये पर, बट गुणे दो कर देंगे तो हमें प्रॉफिट परसेंटेज पता चल जाएगा, प्रॉफिट परसेंटेज जो है पता चल जाएगा। तो चार बटे चौंतीस गुणे सौ, चार सौ बटे चौंतीस हो जाएगा। इसको भाग करिएगा तो आपका आ जाएगा ग्यारह सही तेरह बटे सत्रह परसेंट। तो आंसर इसका ये हो जाएगा ग्यारह सही तेरह बटे सत्रह परसेंट, डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है।
डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, Question number forty two. Question number forty two दिया गया है कि एक वस्तु को एक वस्तु को बीस परसेंट और बीस परसेंट के दो क्रमागत बट्टों पर बेचा जाता है। दूसरे बट्टे के बाद वस्तु का विक्रय मूल्य छत्तीस सौ सोलह रुपये है। यदि इसे बीस परसेंट के केवल एक बट्टे पर बेचा जाए तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। देखिए बीस परसेंट की जो दो क्रमागत छूट दिया गया, डिस्काउंट दिया गया है, तो उसके लिए अगर हम एक उसको ओवरऑल एक एकल पर निकालेंगे, मतलब एक क्रमागत छूट, कोई क्रमागत में एक छूट क्या हो जाएगी, एकल छूट इसको कह सकते हैं, सिंगल छूट क्या आ जाएगा, तो बीस प्लस बीस माइनस बीस गुणे बीस बटे हंड्रेड, ये हम कर देंगे तो हमारा दो क्रमागत जो छूट है उसको हम एक में निकाल सकते हैं। यहाँ से दो शून्य दो शून्य कैंसिल हो जाएगा, बीस बीस चालीस माइनस चार हो जाएगा, यानी कि छत्तीस परसेंट उसको डिस्काउंट दिया गया ओवरऑल। तो भुगतान कितने का किया उसने, भुगतान कितने का किया, तो वो किया करेगा सौ माइनस छत्तीस, मतलब कि चौंसठ परसेंट का वो भुगतान करेगा। ठीक है, डिस्काउंट के बाद चौंसठ परसेंट का भुगतान, तो इसलिए चौंसठ परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, ये दिया गया छत्तीस सौ सोलह रुपये भुगतान के बाद। तो यहाँ से अगर हम निकालते हैं छत्तीस सौ सोलह रुपये आ गया चौंसठ परसेंट में। अब कह रहा है कि बीस परसेंट की अगर केवल एक छूट दिया जाए, बीस परसेंट सिर्फ एक छूट दिया जाए, तब उसको कितना भुगतान करना होगा। तो बीस परसेंट की छूट के बाद अगर भुगतान करेगा तो सौ माइनस बीस मतलब अस्सी परसेंट का वो कितना करेगा, भुगतान करेगा। ठीक है, अस्सी परसेंट का उससे भुगतान करना होगा, बीस परसेंट की डिस्काउंट अगर एक छूट मिलती है तो यहाँ पे अस्सी परसेंट अगर हम निकालते हैं तो चौंसठ परसेंट का मान पता है छत्तीस सौ सोलह, तो अस्सी परसेंट का मान क्या हो जाएगा छत्तीस सौ सोलह बटा चौंसठ गुणे अस्सी के। ठीक है, इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। सॉल्व करिएगा तो आठ से जाएगा आठ आठ बार, आठ से दस बार, फिर आठ से जाएगा छत्तीस सौ सोलह, आठ बार जाएगा ये चार सौ बावन बार, तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी चार पाँच दो गुणे जीरो, तो पैंतालीस सौ बीस रुपये उसका फाइनली आंसर हो जाएगा। ठीक है, वस्तु का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा पैंतालीस सौ बीस रुपये, आंसर बी ऑप्शन इसका राइट है। चलिए question number forty three, question number forty three क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री दिया गया है यदि पी क्यू दिया गया है फोर्टी थ्री, ठीक है, पी बटे क्यू बराबर आर बटे एस बराबर टी बटे यू, ये बराबर दिया गया है दो बटे पाँच के। तो हमें निकालना है four P plus three R plus seven T अनुपात four Q plus three S plus seven U. तो पी बटे क्यू, अब इसमें हम क्या करेंगे, अगर हम यहाँ मान लेते हैं तो पी बराबर आर बराबर टी बराबर दो के हो जाएगा और क्यू बराबर एस बराबर यू बराबर दिया गया है पाँच के। ठीक है, तो यहाँ पे अगर जो वैल्यू निकालना है हमें क्या, Four P plus three R plus seven T अनुपात four Q plus three S plus seven U का कितना अनुपात होगा। तो अब इसमें वैल्यू रख देंगे, पी आर टी के जगह पे दो और क्यू एस यू की जगह पे पाँच रहेगा। तो इस वैल्यू को निकालिएगा और इसके बाद दो वैल्यू जो आ जाएगी वही आपका आंसर हो जाएगा। इसमें कौन सा आंसर है, तो इसमें सही है दो बटे पाँच, ठीक है। आपको इसको करना है, आगे करके निकालिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। एक पंसारी को क्रमशः एक सौ अट्ठाईस रुपये और एक सौ तैंतालीस रुपये प्रति किलोग्राम के मूल्य की चावल की दो किस्मों को किस अनुपात में मिलाना चाहिए ताकि एक सौ सैंतीस रुपये दशमलव पचहत्तर पैसे प्रति किलोग्राम मूल्य वाला चावल का मिश्रण प्राप्त हो। तो यहाँ पे देखिए एक सौ अट्ठाईस किलोग्राम है और एक सौ तैंतालीस किलोग्राम, इसको अगर मिश्रण करता है तो उसको प्राप्त करना है एक सौ सैंतीस दशमलव पचहत्तर ग्राम। तो हम क्या करेंगे, इसमें से घटाएंगे, तो ये जब घटेगा एक सौ तैंतालीस माइनस एक सौ सैंतीस तो हमारा वैल्यू आ जाएगा पाँच दशमलव दो पाँच। अब इधर एक सौ सैंतीस माइनस एक सौ अट्ठाईस होगा तो हमारा वैल्यू आ जाएगा नौ दशमलव सात पाँच। तो जो अनुपात आएगा वह यही अनुपात आ जाएगा। इसको अगर हम अनुपात में निकालते हैं रेशियो में तो इस तरीके से यहाँ से दशमलव हट जाएगा और ये कैंसिल होगा किससे, अगर हम पाँच से कैंसिल करते हैं तो पाँच एकम पाँच, पाँच हम पच्चीस, पाँच एकम पाँच चार, पाँच नौ पैंतालीस, दो पाँच हम पच्चीस, ठीक है। फिर पाँच से कैंसिल करो, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, <clears throat> ये वैल्यू हो जाएगी पाँच तीन पंद्रह, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, तीन से काटते हैं तो तीन सौ इक्कीस, तीन एकम तीन, तीन तीन सात अनुपात तेरह उसका राइट आंसर हो जाएगा, सात अनुपात तेरह, ठीक है। ये हमारा फाइनल वैल्यू हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं। दिया गया अनिल और विपिन एक साथ कार्य को पंद्रह दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। अनिल और विपिन क्या करते हैं, एक साथ पंद्रह दिन में पूरा करते हैं, जबकि विपिन अकेले इस कार्य को बीस दिन में करता है। तो अनिल अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा? तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार क्वेश्चन में इजी है, इन दोनों का हम ले लेंगे एल सी एम, कितना होता है साठ, तो पंद्रह चौके साठ, बीस तेईस साठ, इन दोनों का हमें कार्य क्षमता का अनुपात निकल गया। तो ए बी अकेले तीन कार्य करता है और ए बी चार करते हैं, तो ए का मान कितना हो जाएगा चार माइनस तीन बराबर एक कार्य अकेले करेगा, तो टोटल उसको कितने दिन लगेगा ए को, ए को मतलब कि अनिल को, अनिल को कितने दिन लगेगा, तो साठ टोटल कार्य है, इनकी कार्य क्षमता आई है एक, तो साठ बटे एक मतलब कि साठ दिन टोटल अनिल को लग जाएगा पूरा कार्य करने में। तो आंसर यहाँ पे साठ दिन हो जाएगा, इजी था, आंसर डी ऑप्शन है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स यानी कि छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या है। मैं चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से कार चलाकर अपने गंतव्य पर सात घंटे में पहुंच जाता हूं। मैं उसी गंतव्य पर पाँच घंटे में किस चाल से पहुंच सकता हूं?
देखिए चाल जो दिया गया कार की कितनी दिया गया, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। समय दिया गया है जब चालीस से जाते हैं तब आपको लगता है सात घंटा। तो डिस्टेंस क्या है, दूरी गुणा चाल, यानी कि चालीस गुणे सात हो जाएगा, मतलब कि दो सौ अस्सी किलोमीटर की वो दूरी होगी टोटल। अब दो सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी हमें पाँच घंटे में कंप्लीट करना है, तो हमारी चाल क्या हो जाएगी, हमारी चाल क्या हो जाएगी दो सौ अस्सी बटे पाँच, यानी कि पाँच हम पच्चीस, पाँच छः तीस किलोमीटर घंट पर घंटा, मतलब कि छप्पन किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से अगर आप चलेंगे तो पाँच घंटे में उस दूरी को कवर कर लेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा, सी पार्ट करेक्ट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, नौ सौ मीटर लंबी एक कार सॉरी ट्रेन है जिसकी स्पीड है एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। अब नौ सौ मीटर लंबे प्लेटफार्म को पूरी तरह से पार करने में उसको आ, कितने इस ट्रेन को कितना समय लगेगा ये बताना है। तो देखिए अगर हम बात करेंगे टोटल दूरी कितनी चलेगी ट्रेन, तो नौ सौ मीटर वो अपनी चलेगी जिसकी उसकी अपनी खुद की लंबाई है, प्लस नौ सौ मीटर प्लेटफार्म को पार करेगी, तो दोनों मिलाकर हमें अट्ठारह सौ मीटर वो दूरी कवर करेगी, तभी जाकर वो प्लेटफार्म को पार कर पाएगी। तो यहाँ पे अट्ठारह सौ मीटर हो गया, एक सौ एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जा रही, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बटे चाल। तो यहाँ पे अट्ठारह सौ मीटर हो जाएगा बटे दूरी बटे चाल, मतलब कि एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये मीटर में है तो हमें मीटर पर सेकंड में बदलना है, तो इसको हम क्या करेंगे, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा मीटर पर सेकंड। अब इसको हम कर लेंगे सॉल्व, अट्ठारह ऊपर की ओर चला जाएगा, हो जाएगा अट्ठारह सौ गुणे अट्ठारह बटे एक सौ आठ गुणे पाँच हो जाएगा। सॉल्व इसको करेंगे, कैसे करेंगे, यहाँ से हम क्या करेंगे, पाँच से कैंसिल करेंगे, पाँच तीन पंद्रह, तीन पाँच छः तीस, तीन सौ साठ आ गया, ठीक है। और अगर हम इसको काट कैंसिल करते हैं नौ से, तो नौ एक कम नौ, नौ दूनी अट्ठारह और नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, बारह तीन छत्तीस और तीस गुणे दो फाइनल आ जाएगा, तीस दूना साठ सेकंड, साठ सेकंड में उस प्लेटफॉर्म को पूरा पार कर जाएगी। आंसर ए पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को लगाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस दिया गया कि यदि कोई धनराशि बैंक में साधारण ब्याज पर जमा करवाने पर छह वर्ष में क्या हो जाती है, दुगुनी हो जाती है, दो गुनी, मतलब पी था फिर टू पी हो गया छह वर्ष में, तो बारह वर्ष में क्या हो जाएगा, बारह वर्ष में क्या हो जाएगा ये बताना, ठीक है। अब छह वर्ष में पी का टू पी हो गया, तो बारह वर्ष में क्या हो जाएगा, तो देखिए अगर हम बात करते हैं कि जब कोई धन टी वन समय में एन वन गुना और टी टू समय में एन टू गुना हो जाए तो उसके लिए हम फार्मूला लगाते हैं टी वन बटे two T two N one minus one N two minus one, ठीक है। ये फार्मूला लगता है। कब लगता है? जब कोई धन टी वन समय में एन वन गुना हो जाए और टी टू समय में एन टू गुना हो जाए, तो ये फार्मूला लगता है। इसी फार्मूले को हम रखेंगे तो यहाँ पे टी वन बराबर सिक्स दिया गया है, टी टू बराबर हमें बताना मतलब दिया गया है बारह, एन वन का मान कितना है दो गुना हो जा रहा है तो दो माइनस एक, और एन टू का मान हमें निकालना है, एन टू माइनस वन करेंगे, ये छः से दो बार जाएगा, पक्षांतर गुणा करें तो एन टू माइनस वन बराबर हो जाएगा दो माइनस एक मतलब एक, तो दो हो जाएगा, तो एन टू बराबर हो जाएगा दो एक तीन, तो तीन गुना हो जाएगा। फाइनली आंसर क्या हो जाएगा डी पार्ट, बी पार्ट तीन गुना। तो इस प्रकार के अगर आपको क्वेश्चन मिलता है तो ये आपको फार्मूला लगा देगा है और इजीली जो है आपका क्वेश्चन निकल के आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अब देखते हैं forty nine. Question number forty nine दिया गया है कि एक क्रिकेटर द्वारा बनाए गए बयालीस पारियों में बनाए गए रनों की औसत संख्या कितनी है, सॉरी तीस है। तो अगर हम टोटल देखेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस है और गुणे बयालीस पारी में तो बयालीस गुणे तीस कर देंगे तो ये हमारा टोटल निकल के आएगा, ठीक है। अब एक पारी में उसके द्वारा बनाए गए अधिकतम और न्यूनतम स्कोर के बीच का अंतर मतलब कि डिफरेंस है सौ सौ रन है। यदि इन दोनों पारियों को नहीं गिना जाए तो शेष जो चालीस पारियां बचती हैं उनका औसत स्कोर कितना हो जाता है अट्ठाईस, ठीक है, औसत हो जाता है अट्ठाईस, मतलब तीस से अट्ठाईस हो गया। तो उसके द्वारा एक पारी में बनाए गए अधिकतम रनों की संख्या क्या होगी? तो देखिए मान लेते हैं यहाँ पे अधिकतम रन जो था बनाया गया, अधिकतम रन वो कितना है, एक्स है। अधिकतम रन कितना बनाया गया, एक्स रन बनाया गया। और न्यूनतम रन तब क्या हो जाएगा, न्यूनतम रन न्यूनतम न्यूनतम रन हो जाएगा सौ माइनस एक्स, क्योंकि दोनों का डिफरेंस क्या है सौ है, तो सौ माइनस एक्स रन जो हो जाएगा वो सॉरी अगर अधिकतम है एक्स तो यहाँ पे एक्स माइनस सौ होगा, सौ माइनस एक्स माइनस सौ रन, एक्स माइनस सौ रन हो जाएगा। तो प्रश्न के अनुसार कह रहा है कि चालीस पारियों में अट्ठाईस क्या है रन है औसत रन, तो टोटल क्या आ जाएगा चालीस गुणे अट्ठाईस प्लस जो एक पारी है उसमें एक्स रन बना प्लस न्यूनतम पारी, न्यूनतम कितना बना एक्स माइनस सौ दूसरी पारी में, तो ये बराबर के हमारा आ जाएगा टोटल कितना रन हमारा है तो तीस गुणे बयालीस रन है, तो इसके बराबर हो जाएगा। चालीस गुणे अट्ठाईस कितना हो जाता है, ये हो जाता है एक हज़ार दो एक सौ बीस प्लस टू एक्स माइनस सौ बराबर के हो जाएगा ये बारह सौ साठ के। तो यहाँ पे टू एक्स बराबर हो जाएगा बारह सौ साठ माइनस एक हज़ार बीस, ठीक है, क्योंकि सौ इसमें घटा देंगे तो टू एक्स बराबर हो जाएगा ये हमारा, इसको हम घटाएंगे तो हमारा टू एक्स बराबर दो सौ चालीस आ जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ बीस। तो एक सौ बीस रन क्या हो जाएगा उसका अधिकतम रनों की संख्या बनाने वाला हो जाएगा, आंसर हो जाएगा एक सौ बीस। अधिकतम रनों की संख्या कितनी है एक सौ बीस, चूंकि हमें अधिकतम रन माना कितना था एक्स रन। अगर न्यूनतम पूछा जाता तो एक सौ बीस में से सौ घटा देते तो हमारा वैल्यू कितना आ जाता, न्यूनतम बीस रन आ जाता, लेकिन यहाँ पे अधिकतम पूछा गया इसलिए एक सौ बीस इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर अब देखते हैं पचास। पचास नंबर क्वेश्चन है कि एक ताश की गड्डी से एक पत्ता खींचा जाता है, उसके बेगम या इक्का होने की संभावना बताना है। देखिए ताश की गड्डी से एक पत्ता जब खींचा जाता है तो उसके बेगम होने की प्रायिकता क्या होगा, फोर सी वन, और टोटल प्रायिकता क्या हो जाएगी बावन सी वन, तो ये हमारा आ जाएगा चार बटे बावन। ठीक है, इधर वाला जो लिखा रहता है वही हम लिख देते हैं चार बटे बावन। इसको सॉल्व करने का तरीका पिछले वाले वीडियो में बताया हुआ, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर उसके इक्का होने की प्रायिकता अगर हम बात करें, इक्का होने की प्रायिकता, तो ये आपका जो हो गया ये बेगम होने की प्रायिकता है। ठीक है, बेगम होने की प्रायिकता। अब इक्का होने की प्रायिकता में क्या होगा, यही हो जाएगा फोर सी वन अपान बावन सी टू सी वन, तो ये हो जाएगा आपका चार बटे बावन ये भी। तो अब ताश की गड्डी से एक पत्ता खींचने पर उसके बेगम या इक्का होने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, तो जोड़ देंगे, यह आ जाता है तो वहाँ पे हम जोड़ देंगे चार बटे बावन प्लस चार बटे बावन, ये आपका वैल्यू हो जाएगा। इसको अगर हम कैंसिल करते हैं तो चार से तेरह बार जाएगा, चार से तेरह बार ये भी जाएगा, तो हमारा हो जाएगा एक बटे तेरह प्लस एक बटे तेरह, मतलब कि दो बटे तेरह इसकी फाइनल वैल्यू हो जाएगी, दो बटे तेरह इसकी फाइनल वैल्यू। अगर यहाँ पे सिर्फ एक बेगम पूछता या सिर्फ एक इक्का पूछता तो हमारा आ जाता चार बटे बावन या एक बटे तेरह। ठीक है, दो पूछा है इसलिए जोड़ देंगे, आंसर इसका क्या हो जाएगा फाइनली बी पार्ट हो जाएगा। तो ये थे पचास क्वेश्चन। अब हम देखेंगे इंग्लिश के क्वेश्चन। तो चलिए इंग्लिश क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन इंग्लिश का है, इसमें देखते हैं दिया गया है हमें एरर बताना है। ठीक है, चार ऑप्शन दिए, चारों ऑप्शन बताना है कहाँ पर गलती की गई है। सेंटेंस दिया गया है जो वो दिया गया है to to who did you speak last night. ठीक है, तो यहाँ गलती कहाँ पर किया गया, तो देखिए गलती की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ गलती की गई है टू who जो लिखा हुआ है, टू who जो कि ए प्रीपोजिशन प्लस who जो लिखा हुआ है इसके स्थान पर टू होम हो, होना चाहिए था, क्योंकि जब हु का प्रयोग करते हैं टू के साथ तो वाक्य जब आरंभ करते हैं तो हु के स्थान पर हुम का प्रयोग करते हैं, ना कि हु का प्रयोग, क्योंकि हु जो है नॉमिनेटिव केस में है, जबकि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस में प्रयोग किया जाएगा तो हुम का प्रयोग किया जाएगा, इसलिए हु की जगह हुम होना चाहिए था। तो ए पार्ट में एरर दिया गया, तो ए पार्ट इसका राइट आंसर है। ठीक है, ए पार्ट क्या है इसका राइट आंसर। चलिए फिल इन the blanks करना है। The mother monkey, ठीक है, mother monkey picked up her baby and climbed up to tree, मतलब मदर मंकी ने अपने बेबी बच्चे को लिया और चढ़ गई, पेड़ पर चढ़ गई। क्यों चढ़ गई, किसके लिए चढ़ती है, तो सेफ्टी के लिए। ठीक है, मंदिर क्या होते हैं, पेड़ पर सेफ फील करते हैं तो सेफ्टी के लिए चढ़ गई, फॉर सेफ्टी। यहाँ पे हो जाएगा to safety, sorry to safety इसका राइट, क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन जो होता है टू सेफ्टी का तात्पर्य होता है a place where you are safe, यानी फिर टू सेफ्टी इसका राइट आंसर है।
चलिए fill in the blanks with the following sentence, यहाँ पे भरना है। I was determined not to stay in hospital for any longer was strictly necessary. यहाँ पे क्या भरा जाएगा, तो यहाँ पे हम भरेंगे then का प्रयोग करेंगे, then का प्रयोग करेंगे, आंसर बी ऑप्शन जाएगा, ठीक है। क्योंकि एडवर्ब जो लॉन्ग लिखा हुआ है, लॉन्ग लॉन्ग का यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री लॉन्गर का प्रयोग किया गया है, और लॉन्गर का प्रयोग की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे इसके बाद कंजंक्शन लगाते हैं then का, ठीक है, तो लॉन्गर then करते हैं। तो यहाँ आंसर क्या है इसका, बी पार्ट सही है, लॉन्गर then हो जाएगा, बी पार्ट इसका सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर में दिया गया है सिनोनिम्स बताना है, पर्यायवाची। पर्यायवाची क्या हो जाएगा इसका, एविडेंट। एविडेंट का पर्यायवाची, तो एविडेंट का मतलब क्या होता है, एविडेंट का मतलब होता है प्रकट, या फिर इसको कह सकते हैं स्पष्ट, जाहिर, प्रत्यक्ष रूप से। इसका जो पर्यायवाची इसमें से हो जाएगा ऑब्वियस, आंसर डी ऑप्शन। इसका भी मतलब होता है जाहिर करना। चलिए अगले प्रश्न में हमें एंटोनिम बताना है, हिडन का विलोम बताना। हिडन मतलब क्या होता है, हिडन मतलब होता है अप्रत्यक्ष, या फिर कहते हैं इसको छिपा हुआ, हिडन। तो इसका विपरीत क्या हो जाएगा, इसका विपरीत हो जाएगा अपरेंट, ठीक है, अपरेंट। इसका विपरीत क्या होगा, अपरेंट। अपरेंट मतलब प्रत्यक्ष या प्रकट। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, डी पार्ट। चलिए अगले क्वेश्चन में भी हमें एंटोनिम बताना है बारो का। बारो का एंटोनिम की बात करते हैं तो बारो मतलब होता है कर्ज लेना। बारो मतलब क्या होता है, कर्ज लेना, उधार लेना। इसका विपरीत क्या हो जाएगा इसमें से, लेंड, ठीक है, लेंड। लेंड का अर्थ हो जाता है कर्ज देना, ठीक है, कर्ज देना और इसका कर्ज लेना। तो विपरीत क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, choose the given means the same group of the word given, मतलब वन वर्ड बताना है। A place where cloth are kept, इसको एक शब्द में क्या कहते हैं, तो वो कौन सा जगह जहाँ पे कपड़े रखे जाते हैं उसको हम कहते हैं वार्डरोब। वार्डरोब मतलब अलमारी होता है। तो यहाँ आंसर इसका बी डी ऑप्शन राइट है। चलिए आइडेंटिफाई करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, इसमें से कौन सा एक सही रूप से लिखा हुआ है, अमेंडमेंट। तो अमेंडमेंट जो है संशोधन, जिसका अर्थ होता है, ये सही रूप से लिखा हुआ है डी पार्ट में, तो डी पार्ट इसका करेक्ट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर में अगला क्वेश्चन बताना है, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड जो दिया गया है स्पॉइलेज। स्पॉइलेज का हमें बताना है क्या सही हो जाएगा यहाँ पे। तो देखिए स्पॉइलेज की वर्तनी अशुद्ध है। यहाँ पे स्पॉइलेज की अगर हम बात करते हैं तो स्पॉइलेज इसकी शुद्ध वर्तनी होती है, वो होता है स्पॉइलेज, जो कि दिया गया है स्पॉइलेज, इसका अर्थ होता है खराब होना, ठीक है, या फिर नुकसान या फिर रद्दी। तो स्पॉइलेज यहाँ पे अर्थ इसका गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर देना है, अगले क्वेश्चन में हमें बताना है कि identify the underline part of the sentence which is not grammatically correct. The greatest things in the style of writing और speaking is to have a use of metaphor. तो यहाँ पे यूज के बताना है कि यहाँ पे ये इनकरेक्टली गलत, मतलब ग्रामेटिकली गलत रूप से लिखा हुआ है, तो उसका सही रूप से क्या होगा। तो यूज जहाँ पे लिखा हुआ है, यूज के स्थान पर हमें नॉलेज का प्रयोग करना चाहिए था, ठीक है।
नॉलेज मतलब मेटाफर की जानकारी नहीं है, यहाँ पे प्रयोग नहीं होना, तो यहाँ पे हो जाएगा आंसर ए पार्ट। चलिए, which of the following word is spelled wrongly, गलत रूप से कौन सा वर्ड लिखा हुआ है सिक्सटी वन में, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो डी पार्ट जो लिखा हुआ प्रोनाउंसिएशन, ये गलत लिखा हुआ है। इसकी आ, सही स्पेलिंग होती है P R O N O, sorry N O नहीं होगा, एन के बाद यू होगा, ठीक है। प्रोनाउन इस तरीके से N U N N U N C I A T I O N, ये हो जाएगा प्रोनाउंसिएशन का। यहाँ पे देखिए ओ लिखा हुआ, यही गलती किया गया था, ठीक है। चलिए question number sixty two, which of the following word does not convey meaning of stealthy. तो यहाँ पे स्टेल्थी अगर हम बात करते हैं तो इसका अर्थ होता है चोरी छिपे। तो दिए गए विकल्पों में से ऑप्शन ए जो ओपन लिखा हुआ है, ये क्या है, ओपन मतलब होता है खुला हुआ, तो इससे कोई आ, इसका लेना देना नहीं है, तो यहाँ आंसर ए पार्ट हो जाएगा। चलिए question number sixty three, which of the following word means रफली the same as glib. तो मतलब इसमें से कौन सा वर्ड है जो सेम मीनिंग रखता है ग्लिप। ग्लिप का अर्थ होता है वाक पुटता, वाक पटता, वाक पटता, वाक पटता, ठीक है। इसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो जो कि एक विशेषण है, दिए गए चारों विकल्प में से सी ऑप्शन जो है फ्लुएंट, इस फ्लुएंट मतलब धारा प्रवाह, वाकपटुता, तो इस तरीके से फ्लुएंट इसका ऑप्शन सही है, right. Which of the following word means रफली same as the cynical. Cynical का अर्थ होता है दोष दर्शा, दोष दर्शा, ठीक है। साइनिकल का अर्थ क्या होता है, दोष दर्शा या फिर निंदक होता है। इसके चारों विकल्प में से दिया गया तो अगर देखेंगे ए पार्ट स्केप्टिकल, तो स्केप्टिकल मतलब भी संशयवादी के द्वारा इसका उचित विलोम हो जाएगा, ठीक है। ये तो यहाँ पे विलोम बताना है, आंसर इसका हो जाएगा ए पार्ट। चलिए अगले क्वेश्चन सिक्सटी फाइव और सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन नंबर में आइडेंटिफाई करना the part of the sentence which contains a mistake, ठीक है। इसमें से कौन सा मतलब मिस्टेक कहाँ पर किया गया। The main idol along with the jewels were found missing this morning, इसमें गलती कहाँ पर गई। सिक्सटी फाइव में दिए गए वाक्य में अब विकल्प बी अगर देखते हैं तो यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की त्रुटि जो है दिया गया है। यदि दो नाउन या प्रोनाउन अलोंग विथ से जुड़ते हैं, अलोंग विथ से अगर दो नाउन या प्रोनाउन जुड़ते हैं तो दूसरे नाउन या प्रोनाउन के पहले आ, पहले क्या होता है, आने वाला जो शब्द होता है पहले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो यहाँ पे जो वर लिखा हुआ ये गलत लिखा हुआ, ये अगर हम देखेंगे तो ये क्या होता है, यहाँ पे वाज होना चाहिए था, ठीक है, वाज, वाज का प्रयोग सही हो जाता, तो इसलिए ये गलती गलती बी पार्ट में है। चलिए अगले क्वेश्चन में सिक्सटी सिक्स में neither the man neither the manager nor his secretary were available for comments, कहाँ गलती किया गया है। तो यहाँ अगर हम देखते हैं तो सी विकल्प जो दिया गया है, सी विकल्प में सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की त्रुटि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हो रही है। यहाँ दूसरे वाक्य का सब्जेक्ट सेक्रेटरी जो दिया गया है वो एक, एक वचन है और और इसके बाद जो है प्रयोग होने वाला वर्ब जो होता है वो भी एक वचन ही हो, होना चाहिए। तो यहाँ पे वर्ब का प्रयोग किया गया जो कि गलत है, यहाँ पे प्रयोग होना चाहिए था वाज का, ठीक है, यहाँ पे प्रयोग होना चाहिए था वाज का, वर्ब की जगह पे वाज का।
तो इस तरीके से ये गलती की गई। चलिए अगले क्वेश्चन में sixty seven to sixty nine question में हमें बताना है, कंप्लीट करना है आप सेंटेंस को। Sealed tenders will be received dash the office dash the chief engineer. यहाँ पे क्या भरेंगे, तो रिक्त स्थान पर हम देखते हैं तो sealed tenders will be received dash the office dash the chief engineer. रिक्त स्थान पर इन, पहले वाले में इन होगा और दूसरे वाले में क्या होगा, ऑफ the chief manager, ठीक है, in the office of the chief manager. तो आंसर ए पार्ट सही है। The serious students this group are the ones who demand the most the college. यहाँ क्या भरेंगे, प्रीपोजिशन लगाना है। तो the serious student यानी गंभीर छात्र इस दल में आ, को सर्वाधिक भाग में है आ, इस विद्यालय या रिक्त स्थान पर के और में होना चाहिए था, मतलब कि ऑफ होना चाहिए था और इन the college होना चाहिए था, ऑफ इस this group और इन the college, तो ऑफ और इन होना चाहिए यहाँ पे, आंसर सी ऑप्शन राइट है, ठीक है। The wall collapse a crowd people were buried to rubble. इसमें अगर हम देखते हैं तो दिए गए वाक्य जो है प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर यहाँ पे ऑन होना चाहिए था और यहाँ पे ऑफ होगा, यहाँ पे अंडर the rubble होगा, अंडर the rubble. तो इस तरीके से ऑन ऑफ अंडर इसका सही है, आंसर बी पार्ट करेक्ट है। It is time it is time we did we did away with some of these outdated laws. इस प्रश्न में बताना अंडरलाइन का हमें सेंटेंस का मीनिंग, मतलब did away with का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पे did away did away with का अर्थ होता है मुक्ति पाना या फिर निरस्त करना, जिसके लिए बी पार्ट दिएगा अबॉलिश्ड, तो यही आंसर इसका राइट है, बी पार्ट। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर से पचहत्तर तक आपको इस पैसेज को पढ़ना है, ये जो पैसेज दिया गया है, ठीक है, फिर इधर दिया गया है बाकी, तो इस पैसेज को आप पढ़िएगा पॉज करके। हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है what is likely to be known to people hundred years, ठीक है, ये इसका जो है पहला दिया गया है। तो इकहत्तर नंबर क्वेश्चन को पढ़ना है और इसका आंसर हमें जो है पैसेज के अनुसार देना है। इसका हमें आंसर किसके अनुसार देना है, पैसेज के अनुसार देना है। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, what is likely to be known to people hundred years from now, मतलब कि सौ साल बाद लोगों को क्या पता होगा। तो ऑप्शन जब आप पढ़ेंगे, इसका पैसेज जब पढ़ेंगे गद्यांश, तो उसमें आपको इसका आंसर निकल के आएगा सेवेंटी वन, सेवेंटी वन में आएगा दिए गए वाक्य में विकल्प ए में लिखा हुआ that an important human need is protection against germs, मतलब कि रोगाणुओं से सुरक्षा एक महत्वपूर्ण मानवीय आवश्यकता है, इसके बारे में जो है पता करेंगे। तो यहाँ पैसेज के अनुसार ए पार्ट करेक्ट है। चलिए सेवेंटी टू है, which of the following does the author not talk about in the passage, मतलब कि इनमें से कौन सा एक फॉलोइंग मतलब कि सेंटेंस है जो लेखक ने इसके बारे में बात नहीं, मतलब किसके बारे में इसमें से बात नहीं किया गया है लेखक के द्वारा। तो बहत्तर नंबर के क्वेश्चन में देखते हैं, तो अगर हम यहाँ देखते हैं question number D part, something we need are useful to us, तो ये आपका बार इसके बारे में बात नहीं किया गया है।
कुछ चीज़ें जो हमें चाहिए वो हमारे लिए उपयोगी होती हैं, तो यहाँ आंसर डी ऑप्शन है, इसके बारे में लेखक ने बात नहीं किया। चलिए seventy three number question, the author says the different people have different needs according to their age, sex, job and so on in order to, मतलब कि लेखक का कहना है कि अलग अलग लोगों की उम्र, लिंग, नौकरी आदि के अनुसार अलग अलग ज़रूरतें होती हैं ताकि वो एक दूसरे के साथ घुल मिल सकें घुल मिल सकें। तो ये क्या दर्शाते हैं? तो सेवेंटी थ्री में अगर हम देखते हैं तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी पार्ट, ठीक है, so that most of our needs are quantitative, ठीक है, मतलब कि ये दर्शाते हैं कि हमारी अधिकांश अवस्थाएं क्या होती हैं, मात्रात्मक होती हैं। चलिए question number seventy four, what is the author's attitude towards chocolate, cigarette and T V, मतलब कि लेखक का चॉकलेट के प्रति नजरिया क्या है, मतलब कि सिगरेट और टीवी के और चॉकलेट के प्रति नजरिया क्या है लेखक का, ये बताना है। सेवेंटी फोर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा D part, we do not need this to get on the with our life, मतलब कि सेवेंटी फोर में अगर हम देखते हैं तो ये मतलब कि हमें ये अपने जीवन को आगे बढ़ाने की आवश्यकता, इनकी आवश्यकता नहीं है, ठीक है, तो आंसर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखते हैं। दिया गया which saying that most of our needs are quantitative, the author asset asserts that dash, मतलब कि सेवेंटी uh, अगर फाइव देखते हैं तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे uh, है which saying, मतलब किसने कहा है कि हमारी uh, जो है लेखक का दावा है मोस्ट ऑफ नीड्स और क्वांटिटी, हमारी जो आवश्यकताएं हैं वो क्या है, क्वांटिटी मतलब मात्रात्मक होती हैं। The author asset said that, मतलब अथर किसके बारे में कहा गया है बातें। तो in the given question which saying that most of our needs are quantitative, the author assert that, इसका उत्तर होता है सी पार्ट, ठीक है, we must have neither too little not too much of anything, तो आंसर सी ऑप्शन राइट है। चलिए अब देखते हैं जी एस के क्वेश्चन पच्चीस नंबर, बस इसके बाद हम इसको वीडियो को करते हैं एंड। तो वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए दिया गया अटल पेंशन योजना के तहत पेंशन रिटर्न ग्राहक के सब सब्सक्राइबर वर्ष का हो जाने के बाद दिया जाता है। कितने मतलब वर्ष के बाद अटल पेंशन योजना प्रदान किया जाता है? तो अटल पेंशन योजना जो है ये साठ वर्ष के बाद प्रदान किया जाता है। और यह कब शुरुआत किया गया था? तो नौ मई दो हज़ार पंद्रह को शुरुआत किया गया था, ठीक है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, जिसमें वृद्धावस्था आय सुरक्षा करता है, साठ वर्ष के बाद न्यूनतम पेंशन की गारंटी देता है। चलिए question number seventy seventy seven, Mahavir Swami का जन्म, महावीर भगवान महावीर का जन्म वर्तमान समय के किस राज्य में हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था बिहार राज्य में, ठीक है। बिहार राज्य के बिहार राज्य के कुंडग्राम वैशाली में इनका जन्म हुआ था। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी में सिराजुद्दौला के खिलाफ किस कंपनी के खिलाफ कंपनी की सेना का नेतृत्व किया था, किसने किया था? ठीक है, तो प्लासी के युद्ध में जो सत्रह सौ सत्तावन हुआ था उसमें आ, इसमें सत्रह सौ सत्तावन में युद्ध हुआ क्लाइव ने किया था, क्लाइव ने नेतृत्व करता रहा था प्लासी के युद्ध में। और इसमें अगर हम बात करेंगे तो क्लाइव इसका राइट आंसर हो जाएगा, कहाँ पे है ये सी पार्ट। चलिए ज्योतिबा फुले ने सत्य शोधक समाज की स्थापना कब किया था? तो ज्योतिबा फुले के द्वारा अठारह सौ तिहत्तर में सत्य शोधक समाज की स्थापना किया था। इनका जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ सत्ताईस में हुआ था ज्योतिबा फुले का, ठीक है। और ये एक माली के घर में पैदा हुए थे। इन्होंने जो है गैर ब्राह्मण आंदोलन का संचालन किया था। इन्होंने अपनी पुस्तक एक लिखी जो फेमस है गुलामगिरी, जो कि एग्जाम में बहुत पूछ लिया जाता है गुलामगिरी, तो याद रखिएगा गुलामगिरी इनकी फेमस पुस्तक है। और इन्होंने अपने जो संगठन था इनका सत्य शोधक समाज, उसके द्वारा जो है पाखंडी ब्राह्मण एवं उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से भिन्न जातियों की रक्षा की आवश्यकता पर जो है इन्होंने बल दिया था। चलिए, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संस्कृत एवं शिक्षा के अधिकार का उल्लेख किया गया? संस्कृत और शिक्षा के अधिकार की अगर हम बात करेंगे तो देखिए संविधान का जो भाग थ्री है, ठीक है, भाग थ्री भाग थ्री में अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक मूल अधिकार का वर्णन किया गया, ठीक है। भाग थ्री में अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक मूल अधिकार, कुल मूल अधिकार कितने हैं? तो छह हैं। और संस्कृत एवं शिक्षा का मूल अधिकार जो है यह उनतीस तीस में आता है, तो आंसर डी ऑप्शन जाएगा उनतीस तीस। चलिए, भारत के संविधान के राजनीति निदेशक तत्व नीति निदेशक तत्व के किस देश से ग्रहित किए गए थे? तो राजनीति नीति के निदेशक तत्व जो थे ये आयरलैंड के संविधान से अपनाए गए हैं, तो आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के क्षेत्र के भीतर सभी अदालतों पर बाध्यकारी होगा? तो यहाँ पे हो जाता है ये अनुच्छेद एक सौ इकतालीस, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य के उच्च न्यायालय का न्यायाधिकार न्यायिक अधिकार क्षेत्र केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव तक फैला हुआ है? तो दमन और दीव तक जो फैला हुआ किस राज्य का न्यायिक अधिकार फैला है यह बताना। तो तिरासी में क्या हो जाएगा? अगर हम बात करेंगे उच्च न्यायालय की तो वर्तमान में सात ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनकी अधिकारिता एक से अधिक राज्यों अथवा संघ राज्य क्षेत्रों पर है। इसमें से अगर देखा जाए तो बम्बई उच्च न्यायालय का महाराष्ट्र, गोवा और दादरा और नगर हवेली पर दमन दीव पर न्यायिक अधिकार क्षेत्र, तो बम्बई उच्च न्यायालय इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भागीरथी नदी का उद्गम गोमुख नद हिमनद से होता है, गोमुख हिमनद से होता है। यह देवप्रयाग में अलंग अलकनंदा नदी से मिलकर क्या बन जाती है? तो भागीरथी जो है भारत के उत्तराखंड राज्य में बहने वाली एक नदी है, जो जब ये देवप्रयाग देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलकर मिलती है तब यह गंगा नदी कहलाती है। तो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? तो यह कहाँ है? तो यह है केबुल लाम जाओ राष्ट्रीय उद्यान। ये पड़ता है भारत का एक भारत और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि ये मणिपुर राज्य में पड़ता है। मणिपुर राज्य में लोक लोकटक झील जो है, लोकटक झील जो मणिपुर में, उसका एक ये उद्यान क्या है, हिस्सा है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सी पार्ट। चलिए, हरित क्रांति के दौरान किसानों द्वारा बाजार में अधिशेष के रूप में कौन सी उपज उपलब्ध थी? तो हरित क्रांति के दौरान किसानों के द्वारा बाजार में अधिशेष के रूप में गेहूं और चावल की जो है उपज उपलब्ध थी। तो आंसर बी ऑप्शन। कब शुरुआत किया गया था हरित क्रांति भारत में? तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। भारत में अगर देखा जाए तो हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो एम एस स्वामीनाथन थे। वर्ल्ड में देखेंगे तो उनके जनक माने जाते हैं नॉर्मन बोरलाग।
राउरकेला स्टील प्लांट जर्मनी के सहयोग से भारत के किस राज्य में स्थापित किया गया था? तो राउरकेला स्टील प्लांट जो है जर्मनी के सहयोग से ये बना हुआ है उड़ीसा राज्य में। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, उद्घाटन इसका उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में। उस समय भारतीय राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो उन्होंने जो इसका उद्घाटन किया था। आंसर ए पार्ट करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठासी, ओजोन परत वायुमंडल की निम्नलिखित में से किस परत में पाई जाती है? तो ओजोन परत की जब बात करेंगे तो ये पाया जाता है समताप मंडल में। आंसर इसका डी ऑप्शन है, समताप मंडल। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उनासी, एम एस एक्सेल तीन सौ पैंसठ में कौन सा सेल रेफरेंस प्रकार किसी फार्मूले को कॉपी करने और अन्य किसी सेल में पेस्ट करने के बाद फार्मूले में सेल रेफरेंस के नए स्थान को रिफ्लेक्ट करने की अनुमति देता है? तो इसमें से कौन सा वो रेफरेंस है, तो उस रेफरेंस का नाम क्या है? तो ये देखिए, किसी अन्य सेल में पेस्ट करने के बाद फार्मूले को सेल रेफरेंस के लिए नए स्थान रिफ्लेक्ट करने की अनुमति देता है, वो होता है रिलेटिव सेल रेफरेंस। क्या होता है? Relative cell reference. Answer B option है। पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में एक प्रक्रिया द्वारा निकलता है जिसे क्या कहते हैं? तो पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में एक प्रक्रिया द्वारा निकलता है जिसे हम कहते हैं वाष्पोत्सर्जन। आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इंग्लिश में क्या कहते हैं? ट्रांसपायरेशन। तो यह जगह यकृत ग्रंथ स्रावित करती है जो पित्ताशय नामक एक थैली से स्टोर रहता है। तो यकृत ग्रंथ क्या निकालती है? यकृत ग्रंथ की अगर हम बात करेंगे तो पित्त रस का स्रावित करती है, जो पित्ताशय मतलब कि गाल ब्लैडर इंग्लिश में कहते हैं, जिसमें एक थैली में स्टोर रहता है। ठीक है, पित्त रस जो होता है पीले या हरे नीले रंग का एक क्षारीय तरल होता है जिसका पी एच मान सेवन पॉइंट सिक्स से लेकर एट पॉइंट सिक्स के मध्य होता है। ये भी पूछा गया है, याद रखिएगा। इसमें अगर हम बात करेंगे तो लगभग बानवे परसेंट क्या होता है? जल होता है। तो आंसर डी पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलगंड निम्नलिखित में से किस ग्रंथ की एक बीमारी है? तो गलगंड की अगर हम बात करते हैं तो ये किस प्रकार की बीमारी है? बानवे नंबर, तो ये एक गले का रोग होता है जिसे घेंघा रोग भी कहा जाता है। और ये अगर हम बात करेंगे तो न्यूनता रोग है जो शरीर में आयोडीन की कमी के कारण होता है। तो आयोडीन कमी के कारण थायराइड ग्रंथ में सूजन आ जाती है, तो ये थायराइड ग्रंथ की एक बीमारी हो जाएगी। आंसर इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से किस रोग को टीकाकरण द्वारा रोका नहीं जा सकता? टीकाकरण के द्वारा इसमें से अगर देखा जाए तो कौन सा रोग है जो रोका नहीं जा सकता? तो तिरानवे की अगर हम बात करेंगे तो देखिए विटामिन बी वन जो है, बी वन इसको क्या कहते हैं? थायमिन कहते हैं। विटामिन बी वन को क्या कहते हैं? थायमिन। और ये अगर हम बात करें यह विटामिन क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट के उपापचय में सहयोग देता है। ठीक है, तो अगर हम बात करेंगे तो थायमिन जो बेरी बेरी रोग है यह क्या होता है? थायमिन विटामिन बी वन से कमी से वृद्धि से रुक जाती है, भूख में कमी आ जाती है। विटामिन बी वन में अनाज, दाल, यकृत और खमीर आदि पाया जाता है। चलिए विटामिन बेरी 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 जो है ये क्या है? रोग, और टीकाकरण के माध्यम से नहीं रोक सकते। तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर, निम्नलिखित में से क्या घरेलू आय में शामिल नहीं? घरेलू आय देखिए घरेलू आय की बात में दे दिया गया देश के सभी कर्मचारियों के द्वारा अर्जित आय, देश के निवासियों द्वारा अर्जित आय, ठीक है। इसके बाद दिया गया देश के सभी उद्योगों का लाभ, देश के बाहर अनिवासियों द्वारा अर्जित आय। तो चौरानवे में जो शामिल नहीं है देश के घरेलू आय में वो आपका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। जो डी पार्ट दिया गया देश के बाहर अनिवासियों द्वारा अर्जित आय, ये शामिल नहीं होता। मोहिनी अट्टम किस राज्य की एक नृत्य शैली है? मोहिनी अट्टम की अगर बात करेंगे तो ये आपके केरल राज्य की नृत्य शैली है, आंसर बी ऑप्शन होगा, ठीक है। शास्त्रीय नृत्य शैली है केरल राज्य की। इसके अलावा कथकली भी केरल राज्य की शास्त्रीय नृत्य है, भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, दशहरा उत्सव को किस नाम से जाना जाता है? तो दशहरा उत्सव को हम कहते हैं विजयादशमी भी कहते हैं, तो आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं? तो ये हम मनाते हैं हर वर्ष आठ मार्च को, आंसर बी पार्ट है। सितंबर दो हज़ार चौबीस में किसे उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष बनाया गया, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है बबीता चौहान, ठीक है। ये अध्यक्ष बनाई गई हैं, आगरा की हैं, इनको राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ठीक है। और इसी आयोग में चारू चौधरी गोरखपुर की और अपर्णा यादव लखनऊ की, इनको उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। सितंबर दो हज़ार चौबीस में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया? तो ये किया गया चार सितंबर दो हज़ार चौबीस को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा महाराष्ट्र के लातूर जिले में, तो आंसर बी पार्ट है, ठीक है, लातूर। अगस्त दो हज़ार चौबीस में किसने मिस अर्थ इंडिया दो हज़ार चौबीस का खिताब जीता है? तो उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है गौरी गोथानकर, ठीक है, गौरी गोथानकर। इन्होंने मिस अर्थ इंडिया का खिताब दो हज़ार चौबीस का जीत लिया है, तो आंसर इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा, डिस्कस किया। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों में अभी शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो ये काम तीनों आपको करना है, बाकी हम काम सब संभाले हुए हैं। तो चलिए आज का वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.